हर्दा जिले के अंतरगत आने वाले ग्राम मगरदा की हाला तेन दिनों काफे चिंता चनक पनी हुई है यहां सवच भारत अभ्यान के नियमों की पूरी तरह से धच्य उड़ा इचा रही है कहीं भी सवच्चता नजर नहीं आती है नजर आता है तो जगा जगा कच्रे और ग जंदगी के धेर गाउं की हालत देखकर ऐसा लगता है कि यह गाउं भारी उपेक्षक अशकार हो रहा है जहां तक जवाबदार लोगों और अधिकारियों की बात है तो वह कभी भी इस और ध्यान नहीं देते ग्राम वासी नर्ग की जीवन जीनों को मजबूर है हर्दा ज प्रामिडों ने आरोप लगाया है कि कई बार संबंदित विभाग और अधिकारियों को शुक्याइद की है लेकिन वध्यान देने को तयार ही नहीं हो रहे हैं जनप्रतिनिदी भी हमारी सुध लेने नहीं आते हैं यहां पर रोल पर जगा जगा गंदा पानी बहता है जग सुब की बात यह है कि ग्राम पंचायद भवन के सामने ही कच्र का ठेर दिखाई दे रहा था तो फिर अंदासा लगाया जा सकता है कि गाउं की हालत क्या होगी यहां कभी नालियों की सफाई नहीं की गई गई उनमें कच्र और गंदी की भरी पड़ी रहती है जिसके करण जलगे निकासी नहीं हो पती और सारा पानी सड़क पर चोज घंटे भरा रहता है सफाई कर्मी तो यहां पर नाली साफ करने नहीं आते हैं लिहाज़ा ग्राम पंचायद अपना करता भी और जवाबदारी निभाय तो यहां की इस्तिती बदली जा सकती है एक तरफ तो प् अधिरे नगरी चोपट राजा कहावत देखने को मिल रही है जनपत पंचायद सीओ वचिला सीओ इस और ध्यान देकर ग्राम में साफ सफाई करवाएं और हो सके तो यहां का दोरा भी करें ताकि सच्यू को वरिष्ट अधिकारियों का भय भी रहे हरदा से दोपन ने उसके लिए सुनेल माला का वरिष्ट अरूप है कि हमारे गाओं में साफ सफाई नहीं होती है इसको लेकर क्या कहना चाहेंगे आप साफसफाई नहीं होते उसकी हम एक बार चांज करा लेंगे और सॉलिट लिक्विट वेस्ट मेनेजमेंट के लिए पुरे जिले में सो गाओं का चैन किया गया है उसकी कारी योजना बन रही है लिपिया बन रही है उसकी तो जैसे ही वो डिपयर बनेगी जैसे नगरी शेत्र